बीवी के तानों का सर जबलपुर के मोटर मेकैनिक पर ऐसा हुआ कि उसने स्कूटर का हुलिया ही बदल दिया 50 साल से टूबियर सुधार रहे अकरम के पास 1999 मोडल की स्कूटर है 30 साल पुरानी स्कूटर पर बैठना वीवी को अच्छा नहीं लगता था अक्सर स्कूटर को लेकर तंज कस्ती थी ताने देदी थी अकरम ने अपनी इसी स्कूटर को ऐसा मोडिफाई किया कि अभी सड़क पर निकलती है तो लोगों की नजरे नहीं हटती 65 साल के अकरम ने बताया एक जमाने में बजाली स्कूटर का बड़ा क्रेस था माइलेस भी अच्छा था हमें भी दहेज में यहीं स्कूटर मिला था हम वीवी के साथ सांस इस पर सफर करते थे पर समय बदला एक से एक टू विलर्स आ गए जिस स्कूटर पर पत्नी सांस से बैठती थी, अब उसे ही चिड होने लगी थी, अक्सर बोलती थी कि इस खटारा स्कूटर से पता नहीं कब मुक्ती मिलेगी, उसकी यही बाते मुझे चुबती थी, लेकिन कुछ समझ नहीं आता था कि क्या करो, कार तो खरीद नहीं सकते थे, मैं कहने हूँ तो सूचा कि क जो ना अपनी स्कूटर को ही मोडिफाई कर दूं बस यहीं से सुरू हो गई स्कूटर को नया लुक देने की मेरी कोसिस स्कूटर को मोडिफाई करने में मेरे सतर हजार रुपे खर्च हुए इसमें LED टीवी लगा दी है पीछे बेब कैमरा लगाया है इसे भी टीवी से कनेक्ट कर दिया है मेरे स्कूटर में सतर और अस्ती के दसक के गाने बचते हैं सीट को खुब सूरत और आराम दायक बना दिया है इसकूटर को लाइट से ऐसा सजाया है कि जब ये चलती है तो लोग देखने को मज़बूर हो जाते हैं चमचमाती लाट वाली इस स्कूटर को देखकर अक्सर लोग इसकी सवारी करने की पेसकस करते हैं सत्पुरा होस्पिटल के पास गेराज चलाने वाले अक्रम के पास अब दूसरे लोग भी अपनी स्कूटर को इसी तरह मोडिफाई करवाने के लिए कौंटक्ट कर रहे हैं अक्रम दे मताबिक उनके गेराज में आने वाले लोग उनकी स्कूटर एक खूड़ियों को देखना और कुछ दूर तक चाल लेने की डिमांड करते हैं वैं भी किसी को नी रास नहीं करते अक्रम के दोस्त कुमार सेर कहते हैं कि ये किसी कार से कम नहीं है कार की तरह छत ही तो नहीं है पर ऐसी सुधा कार में भी नहीं मिलेगी ब्यूरे रिपोर्ट दाखबरदान नियूज पर इसमें टीवी लगा जिया, बेक्टेबर लगा जिया, कारी में लाइट, फंचन, पिलकुल जैसे पत्की सक्की है उस तरीगे से सजागी